Module 190 indirect assessment. So now we will discuss कि हम किस तरीके से uh, जो साइक्लोथेमिक डिसऑर्डर है उसके क्लाइंट के साथ इंटरव्यू कंडक्ट कर सकते हैं और बेसलाइन चार्ट की हेल्प से उसकी जो थॉट है और उसके बिहेवियर है उसके बारे में असेस कर सकते हैं। तो जिस वक्त हम इंटरव्यू करेंगे उस वक्त हमारे लिए ये पूछना बहुत ज़रूरी है कि बच्चे का जो टेम्परामेंट है ओवरऑल वो कैसा है, ठीक है, और जो ज़्यादातर टाइम है वो किस तरह गुजारता है, ठीक। अगर आम, मिसाल के तौर पर अगर आप ये चीज़ प्रिसाइसली नहीं पूछेंगे तो it is impossible for you to find out कि उसका जो पैटर्न ऑफ मूड है वो किस तरह का चल रहा है, ठीक है। क्योंकि ऐसे बच्चे जो हैं यूजुअली जब आप उनसे पूछते हैं कि वो किसी चीज़ में इंजॉयमेंट फ़ील करते हैं या नहीं करते, तो वो कहते हैं हाँ it's okay, it's life, something like that. तो जब बच्चा आपको इस किस्म का रिस्पॉन्स दे तो आपको फिर ये भी पता करना है कि आइदर कभी उसके अंदर ऐसा फेस तो नहीं आया जिसमें वो बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीयरफुल हो जाता है। तो जो उसका एक टेम्परामेंट है वो पता करना बहुत इंपॉर्टेंट है। You can also take this information from the mother और द टीचर्स और फ्रेंड्स, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, जिस तक आप इंटरव्यू uh, कर सकते हो, आप उससे ये बातें पूछ सकते हैं। सेकेंडली, आपने उसकी जो मदर की हिस्ट्री है, डेफिनेटली जो भी उनकी जो कंसीव जब उन्होंने बेबी किया था उस दौरान जो उनका टाइम पीरियड था, डिलीवरी से पहले, डिलीवरी के बाद, वो पूरा जो है आपने उसके बारे में पूछना है। इसके साथ साथ आपने मदर की मेंटल हेल्थ के बारे में, उनकी फैमिली के अंदर कोई साइकेट्रिक इलनेस ऑलरेडी एग्जिस्ट करी है या नहीं करी, उसके बारे में ज़रूर पूछना है। बिकॉज सर्टन टाइम ये हो सकता है कि जो प्रॉब्लम है वो फैमिलीज़ में रन कर रही हो, तो we need to be understand कि कोई जेनेटिक फैक्टर्स तो ऐसे नहीं हैं जो कि इस प्रॉब्लम को ट्रिगर कर रहे हैं। तो through interview you can get that thing. इसी तरह आपने बच्चे की जो जजमेंट है, जो एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है, जो उसकी पावर्टी ऑफ स्पीच है या पावर ऑफ स्पीच ज़्यादा है या उसके अंदर फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ ज़्यादा हैं, डिल्यूजन्स हैं, हलूसिनेशंस हैं या नहीं हैं, ये सारी चीज़ें भी आपने मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन करने के बाद आ, जो है उसको फाइंड आउट करना है। So interviews are very important with the cyclothymic disorder in order to identify कि बच्चे के अंदर कोई साइकोटिक फीचर्स तो नहीं है। Then we will talk about the baseline chart. So here we will discuss about Rimsha. Rimsha जो है उसके फादर ने उसे वर्बल अब्यूज़ किया, जिसकी वजह से उसका जो बिहेवियर था वो ये था कि उसने स्लीपिंग पिल्स जो हैं वो उसने ले ली। अब उसका जो थॉट था, जिस वक्त उससे पूछा गया कि उसका थॉट प्रोसेस क्या चल रहा था, तो उसने कहा कि I don't want to live any more, ठीक है, that's why she has taken the pill. So basically ये सुसाइड अटेम्प्ट है जो उसने की, और इसकी फ्रीक्वेंसी क्या थी, one time. Then another day after almost ten days, ten eleven days, Rimsha जो थी वो अपने ग्रेड्स के बारे में बहुत ज़्यादा एंथुसियास्टिक थी और उसका ये ख्याल था कि जो उसका बिहेवियर प्रेजेंट हो रहा था वो ऐसा हो रहा था कि वो ओवरली एक्साइटेड थी और बहुत ज़्यादा जो था उसकी सेल्फ़ एस्टीम हाई हुई हुई थी और जो उसका थॉट पैटर्न था वो ये था कि मैं इस दफ़ा best student of the year जो है वो डिक्लेयर होंगी, ठीक है, और ऐसा वन टाइम था। तो अगर आप रिमशा का बिहेवियर देखो तो 10 से 11 दिन के अंदर अंदर उसका जो मूड है वो शिफ्ट हो रहा है। एक दफ़ा वो बिल्कुल होपलेस थी, दूसरी दफ़ा वो बहुत ज़्यादा होपफुल थी। तो ये जो दो साइक्लिक एपिसोड्स नज़र आ रहे हैं लो एंड हाई के, इस किस्म की बेसलाइन चार्ट आपके पास आती है जब कोई बच्चा है उसको साइक्लोथेमिया का प्रॉब्लम होता है।